नमस्कार दोस्तों, भाइयों, प्यारे किसान साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे प्यारे से YouTube channel infotech farming leader में। किसान साथियों, आज दिनांक हो चुकी है 28 अगस्त 2024, दिन हो चुका है फ्राइडे, शुक्रवार का। कल थर्सडे था, गुरुवार था, लेकिन मैंने जानबूझकर कहा था कि मंगलवार था कि लोग कितना मुझे कमेंट करें, कौन वीडियो पूरा देखता है पता तो चले, इसलिए। तो किसान साथियों, शुरू करते हैं वीडियो को। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदौर की चौइत्रा मंडी और मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी मंडी शाजापुर मंडी। दोनों मंडियों में आलू, प्याज, लहसुन तीनों जिनसों कितनी आमदनी रही है और क्या रेट निकल कर आया है, तो आइए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। हमारी जो सब्जी मंडी शाजापुर है इसमें कितनी आमदनी है, हमारी इंदौर मंडी में कितनी आमदनी है, बांग्लादेश रिपोर्ट क्या कहती है, तो आइए जान लेते हैं। ए टू जेड संपूर्ण सटीक विश्वसनीय जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको उपलब्ध करवाई जा रही है। जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले बात कर लेते हैं इंदौर की चौइत्रा मंडी की। इंदौर की चौइत्रा मंडी में अगर मैं बात करूँ लहसुन की आमदनी की, तो बारह से साढ़े बारह हज़ार पैकेट की लहसुन की आमदनी किसान साथियों। आलू की अगर बात करूँ मैं किसान साथियों, तो आलू की आमदनी ढाई से तीन हज़ार पैकेट की। प्याज की अगर आमदनी की बात करूँ किसान साथियों, तो प्याज की आमदनी मिनिमम मिनिमम पचपन हज़ार कट्टे की किसान साथियों। अब बात कर लेते हैं भाव की। किसान साथियों, आलू हमारा अट्ठारह सौ से लगा के चौबीस सौ पच्चीस सौ रुपये तक जा रहा है। वहीं बात करें किसान साथियों लहसुन की, लहसुन हमारी हल्की क्वालिटी की जो लहसुन है किसान साथियों दस हज़ार रुपये से लगा के पंद्रह हज़ार रुपये तक। मीडियम क्वालिटी की लहसुन पंद्रह हज़ार से लगा के बीस हज़ार रुपये तक। एक्सपोर्ट क्वालिटी की सुपर लहसुन है बीस हज़ार से लगा के तीस हज़ार रुपये तक देखने को मिली है। किसान साथियों, लहसुन अच्छी खासी तेज़ी के साथ पकड़ बना के बैठी हुई है। वहीं बात करें किसान साथियों अब प्याज की, तो प्याज में बुरी खबर है। बुरी खबर इसलिए है कि जहां प्याज में हमारी इंदौर मंडी में तीस चालीस हज़ार कट्टे पैंतालीस हज़ार कट्टे से ऊपर नहीं जा रहे थे, वहीं आज पचपन हज़ार साठ हज़ार पैकेट हैं। क्या करेगा भाव? ऑटोमेटिक किसान अगर अपनी जो है आवक बढ़ाएगा तो डेफिनेटली भाव गिरेगा, इसमें कोई दो मत की बात नहीं है। आप देखना बांग्लादेश जो एक्सपोर्ट हुआ है प्याज, वहाँ पर गिरा नहीं है, बढ़ा है भाव। लेकिन हमारा भारत में जितने भी देश में प्याज जा रहा है बढ़ा है, लेकिन भारत के अंदर जो मंडियाँ वो गिराती हैं। क्यों गिराती हैं? आपकी आवक के कारण। आवक आप आवक पे आप कंट्रोल करके रहेंगे तो हंड्रेड परसेंट भाव आपको पूरे दो महीने अच्छे मिलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो किसान साथियों, भाव की अगर बात करें, खादू चोपड़ा पाँच सौ से लगा के दो हज़ार रुपये तक जा रहा है। दागी प्याज हमारा दो हज़ार से लगा के पच्चीस सौ रुपये तक जा रहा है। गोल्टी है किसान साथियों हमारी, गोल्टी है किसान साथियों दो हज़ार से लगा के तीन हज़ार बत्तीस सौ रुपये तक जा रही है किसान साथियों। वहीं बात करें किसान साथियों हमारा गोल्टा प्याज की, तो दो हज़ार से लगा के बत्तीस सौ तैंतीस सौ रुपये तक बिक रहा है गोल्टा प्याज हमारा किसान साथियों। अच्छी क्वालिटी का अगर गोल्टा है तो चौंतीस सौ रुपये तक सेल हो रहा है। बात करें किसान साथियों एवरेज प्याज की तो दो हज़ार से लगा के तीन हज़ार रुपये और एक्सपोर्ट क्वालिटी के सुपर प्याज की अगर बात करें किसान साथियों तो पच्चीस सौ रुपये से लगा के अड़तीस सौ रुपये तक जा रहा है किसान साथियों। सैंतीस सौ रुपये तक तो बहुत सारे लोड बिके हैं, लेकिन एक आध लोड साढ़े सैंतीस सौ रुपये, एक लोड अड़तीस सौ रुपये, यही रेट है सब्जी मंडी इंदौर का। किसान साथियों एक लोड उनचालीस सौ का भी बिका है, लेकिन वो मायने नहीं रखता है। तो ये थी किसान साथियों जानकारी हमारी सब्जी मंडी इंदौर की। अब हम चलते हैं सीधा सब्जी मंडी शाजापुर में। शाजापुर में किसान साथियों आलू आता ही नहीं है। लहसुन की अगर आमदनी की बात करूं तो मुश्किल से तीन साढ़े तीन हज़ार पैकेट की आवक है। और बात करें प्याज की तो बम्पर आवक है किसान साथियों, पैंतीस से चालीस हज़ार पैकेट, पैंतीस हज़ार पैकेट तो मान ही लें आप, पैंतीस हज़ार पैकेट की आमदनी किसान साथियों शाजापुर मंडी में प्याज की। लहसुन के अगर भाव की बात करें तो मीडियम क्वालिटी की जो लहसुन है, हल्की क्वालिटी की जो लहसुन है, हल्की दस हज़ार से लगा के पंद्रह हज़ार रुपये, मीडियम क्वालिटी की पंद्रह से बीस हज़ार रुपये, एक्सपोर्ट क्वालिटी की जो सुपर लहसुन है बीस हज़ार से लगा के किसान साथियों ऊपर में हाईएस्ट लहसुन छब्बीस हज़ार रुपये तक देखने को मिली है हमारी इंदौर, हमारी सब्जी मंडी शाजापुर में। बात करें किसान साथियों सब्जी मंडी शाजापुर में प्याज की, प्याज की बात कर लेते हैं किसान साथियों सब्जी मंडी शाजापुर में, जहां खादू चौपड़ है वो 500 से लगा के 2000 रुपये तक जा रहा है। दागी प्याज 2000 से लगा के 2500 रुपये तक जा रहा है। एवरेज प्याज है 2500 रुपये से लगा के 3000 3200 रुपये तक बिक रहा है। गोल्टी हमारी 2000 से लगा के 3200 रुपये तक जा रही है। गोल्टा प्याज हमारा किसान साथियों 2000 से लगा के 3300 रुपये तक जा रहा है। एवरेज प्याज हमारा किसान साथियों 2000 से लगा के 3000 रुपये तक जा रहा है। एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो सुपर प्याज है किसान साथियों वो जा रहा है पच्चीस सौ रुपये से लगा के सैंतीस सौ, साढ़े सैंतीस सौ, अड़तीस सौ रुपये तक किसान साथियों। अड़तीस सौ रुपये से ऊपर हमारी सब्जी मंडी शाजापुर में एक भी लोट नहीं बिका है। इंदौर में किसान साथियों एक दो लोट हैं जो कि अड़तीस सौ से ऊपर बिके हैं, उनचालीस सौ रुपये तक बिका है। लेकिन जो हमारी सब्जी मंडी शाजापुर है उसमें से साढ़े सैंतीस और अड़तीस रुपये लास्ट, अड़तीस सौ रुपये प्रति कुंटल से ऊपर लाट है ही नहीं किसान साथियों। जहाँ कल साढ़े इकतालीस सौ रुपये बिका, जहां आज अड़तीस सौ रुपये बिका है पूरा एक लाख ऊपर में। तो देखिए आप कितना अंतर आ गया, चार सौ रुपये कुंटल का अंतर है किसान साथियों। कहाँ लेके जाओगे ये? मेरा दोनों हाथ जोड़कर निवेदन है सभी किसान भाइयों से कि आवक पे कंट्रोल रखें और मेरे कुछ वर्ड अगर गलत हो जाए तो उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। समय हो गया मेरे को वीडियो बनाए के, पहले रेगुलर वीडियो बनते थे, छः महीने से वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ तो बोलने में थोड़ी गड़बड़ हो जाती है, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। अब हम बात कर लेते हैं बांग्लादेश इंपोर्ट एक्सपोर्ट रिपोर्ट की। सबसे पहले बात कर लेते हैं हिली बॉर्डर की। हिली बॉर्डर की जो 27 अगस्त 2024 की यानी कल की रिपोर्ट है किसान साथियों, टोटल गाड़ियां एक्सपोर्ट हुई बारह, जबकि कल तीन गाड़ियां को एक्सपोर्ट हुआ था, आज बढ़ चुकी है, एक्सपोर्ट बढ़ चुका है हमारा। देखिए आप नासिक की जो गुलटी और गुल्टा है वो 103 से 104 टका तक आया है। एमपी का गुल्टा और गोल्टा है, गुल्टी और गोल्टा है निन्यानवे से सौ टका है। तो किसान साथियों कहीं ना कहीं देखा जाए तो बांग्लादेश में दो से तीन रुपये डाउन तो हुआ है, लेकिन ये बांग्लादेश से अगर चलें तो बांग्लादेश तो जा रहा है पिचहत्तर रुपये किलो और ये खरीद रहे हैं पैंतीस रुपये किलो, मतलब फिर अंतर तो बहुत है, डबल का अंतर हो गया ना, तो इतना किराया भाड़ा थोड़ी लगता है इनको, तो सोचना चाहिए थोड़ा।
वहाँ पिचहत्तर चल रहा है तो यहाँ आप पचास दे दो, कम से कम पचास तो चाहिए किसानों को। गोजादांगा बॉर्डर की बात करेंगे, यहाँ से भी बढ़ी हुई गाड़ियाँ, सत्ताईस गाड़ियों का एक्सपोर्ट हुआ है, बैलेंस में जीरो गाड़ियाँ हैं। नासिक का जो मोटा माल है एक सौ पाँच टका तक गया है। नासिक का जो मीडियम माल है वो एक सौ पाँच टका तक गया है और नासिक की गोल्टी गोल्टा मीडियम है एक सौ साठ टका और नासिक की जो गोल गुल्टी है वो एक सौ पाँच टका। एमपी का जो मीडियम मोटा माल है वो एक सौ तीन टका, एमपी का जो गोल्टा मीडियम है वो एक सौ तीन टका और एमपी की जो गोल्टी है वो सौ टका तक देखने को मिली है। कहीं ना कहीं देखा जाए तो गोल्टी के अंदर गिरावट देखने को मिली है हमें, ठीक है। अब ये बात कर ये ये जानकारी है मेहंदीपुर बॉर्डर की। यहाँ से चालीस गाड़ियों का एक्सपोर्ट हुआ और बैलेंस में सिर्फ एक गाड़ी बची है किसान साथियों। बैलेंस में सिर्फ एक गाड़ी, एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा हो रहा है, हो सकता है एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रहा है इसलिए थोड़ा सा डाउन हुआ हो रेट। आ, हम बात करेंगे नासिक का मीडियम प्याज तो एक सौ पाँच टका, नासिक का गो, मीडियम गोल्टा एक सौ साठ टका और नासिक की जो गोल्टी है वो एक सौ पाँच टका और एमपी का मीडियम मोटा माल है वो एक सौ तीन टका, एमपी का जो मीडियम गोल्टा है वो एक सौ तीन टका और एमपी की जो गोल्टी है वो सौ टका। किसान साथियों कहीं ना कहीं देखा जाए तो तीन से चार टका का जो है घाटा तो देखने को मिला है। तो चार टका ये मान के चलें डेढ़ रुपये, आप डायरेक्ट साढ़े तीन चार रुपये उतार रहे हो तो ये कौन सी बात हो गई? तो ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको आवाज़ उठानी चाहिए और एक अपनी आवक पर कंट्रोल करना चाहिए किसान साथियों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय जवान जय किसान जय हिंद जय भारत वंदे मातरम। कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखें, अपने सवाल जवाब हों वो ज़रूर बताएं। और ज़रूरी नहीं कि मैं आप जय श्री राम कहेंगे तो उसके ऊपर आपको थैंक्स कहूँ या फिर जय श्री राम कहूँ, क्योंकि मैं वीडियो में ही जय श्री राम कर लेता हूँ। बस आपको कमेंट करना है, कमेंट को लाइक ज़रूर करूँगा मैं, है कोई सा कम, कमेंट अच्छा लगा तो उसका जवाब भी ज़रूर दूंगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।